social issues से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे कलर चेंज कर लेते हैं। पहला इशू जो है वो हायर एजुकेशन इन इंडिया से है। इस पे अलग-अलग तरीके से क्वेश्चंस बन सकते हैं, चाहे वो आपके प्रीलिम्स में पूछे जाएं या आप इसको मेंस में कम से कम जी एस वन में एक्सपेक्ट कर सकते हैं या आप इसको एसे में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इशू क्या है, न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि Ministry of Education ने, ये अभी Ministry of Education है, एजुकेशन जो है वो अभी Ministry of Education बनाई गई है। इससे पहले ये एच आर डी मिनिस्ट्री के अंडर आती थी, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। आपको पता होना चाहिए कि Ministry of Education कौन से साल में बनाई गई थी, from H R D to Ministry of Education. इन्होंने रिलीज़ किया है All India Survey of Higher Education, A I S H E, All India Survey of Higher Education report, ठीक है, 2019-20 का। ठीक है, अब बात यह कि जो रिपोर्ट है ये एक एनुअल रिपोर्ट है जो कि वेब बेस्ड सर्वे पे होता है, कोई घर घर जाकर नहीं कर रहा है, वेब बेस्ड सर्वे हो रहा है। ठीक है, जिसको कंडक्ट किया गया, कंडक्ट किया जाता है, मतलब शुरुआत इसकी हुई थी सिंस 2010। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है it was held, it was, it was release erstwhile by the Ministry of HRD. ये पोर्ट्रे करता है, क्या पोर्ट्रे कर, क्या, क्या करता है ये? ये पोर्ट्रे करता है status of higher education in India. हमारे देश में हायर एजुकेशन की स्थिति क्या है, इसकी स्टेटस क्या है, ये पोर्ट्रे करता है। ठीक है, इसका फ़ायदा यह है कि इसके आंकड़ों को देखकर सरकार आने वाले समय में अपनी पॉलिसीज़ को बना सकती है, ताकि हम डायरेक्टली टारगेट ओरिएंटेड पॉलिसीज़ बना सकें। इसमें फ़ायदा एक और है कि इसमें रिजल्ट मिलने की संभावना बेहतर होती है और इसमें जो वेस्ट ऑफ रिसोर्स होता है वो कम किया जा सकता है काफ़ी हद तक, क्योंकि आप टारगेटेड वे में पॉलिसी बनाते हो। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। दोस्तों, सेंट्रल सेक्टर और सेंट्रल स्पॉन्सर में ये फ़र्क आपको पता होना चाहिए। सेंट्रल सेक्टर है इसका मतलब हंड्रेड परसेंट सेंट्रल का पैसा लग रहा है। ठीक है, अगर ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड होता तो अलग-अलग रेशियोज होता है, सेंटर और स्टेट के अंदर अलग-अलग रेशियो होता है, उस रेशियो में रिसोर्स की जो है वो बंटन होती है। लेकिन यहाँ पे सेक्टर स्कीम है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सेंट्रल का पैसा लग रहा है। ठीक है, दूसरी बात, ये जो सर्वे होती है it is based on voluntary, सबके ऊपर वॉलंटरी, सारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस, वो उनके ऊपर ये वॉलंटरी ऑब्लिगेशन है, कोई मैंडेटरी ऑब्लिगेशन नहीं है। उनके ऊपर वॉलंटरी ऑब्लिगेशन है कि वो अपने तरफ से डेटा जो है वो शेयर करें। ठीक है, और ये जो है तीन कैटेगरीज में आती हैं, एक यूनिवर्सिटीज़, दूसरी कॉलेजेस या अदर इंस्टीट्यूशंस, तीसरा होती है स्टैंड अलोन इंस्टीट्यूशंस, यानी कि जो अभी तक not affiliated with the universities and are not empowered to provide degrees. ठीक है, जैसे डिप्लोमा लेवल प्रोग्राम जिस जिस इंस्टीट्यूशंस में होते हैं उनकी बात कर रही है। अब अगर हम इस आंकड़ों को देखें तो समझ में आएगा कि कौन-कौन से इश्यूज हैं जो हमें समझना चाहिए। सबसे पहला इशू है distribution of higher educational institution. पूरे देश में, पूरे देश में कहाँ कहाँ हायर एजुकेशन की जो इंस्टीट्यूशन वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये सबसे अहम ज़रूरत है जो हमें पता होनी चाहिए। ठीक है, अगर हम इतना देखें तो समझ में आएगा आपको कि 2014 में यूनिवर्सिटीज़ पूरे देश में 760 था, जबकि आज के तारीख में ये हज़ार के ऊपर है, यानी कि यूनिवर्सिटीज़ बढ़ी हैं।
ठीक है, जैसे कॉलेजेस जो हैं वो अड़तीस हज़ार थी, जो कि अभी बयालीस हज़ार के ऊपर है, यानी कि बढ़ी हैं। ठीक है, दूसरी तरफ स्टैंड अलोन इंस्टीट्यूशंस जो थी उसमें से एक नेगेटिव आपको दिखाई देगा। ठीक है, नेगेटिव दिखाई देगा। तो इसका मत, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि हायर एजुकेशन में इन्वेस्टमेंट हो रहा है, इन्वेस्टमेंट हो रहा है, लेकिन उस लेवल का नहीं हो रहा है जिस लेवल की ज़रूरत है। ठीक है, दूसरी चीज़ भी, ये भी एक निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि हायर एजुकेशन में जो डेवलपमेंट आपको दिखाई दे रहा है वो कॉलेजेस के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा है कंपेयर टू यूनिवर्सिटीज़। हालांकि ये ज़रूर हम कह सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट हो रही है, काम चल रहा है इस पर। ठीक है, इसके अलावा जो स्टैंड अलोन इंस्टीट्यूशंस हैं इसको हम लोग कम देख रहे हैं, ये नीचे जा रही है ग्राफ इसकी, इसके कई सारे वजह हो सकते हैं। ठीक है, ये हमें पता होना चाहिए था, तो ये हमें पता है। अब इसके ऊपर डायरेक्टली एमसीक्यूज बन सकते हैं। इसके बाद हम लोग और क्या जान सकते हैं, हम लोग और जान सकते हैं कि एनरोलमेंट हायर एजुकेशन में किस लेवल की हो रही है। एनरोलमेंट मतलब भर्ती किस लेवल की हो रही है। ठीक है, तो जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है इन हायर एजुकेशन इंडिया में वो राइज हुआ है, वो बढ़ा है। ठीक है, वो अच्छी बात है कि वो बढ़ा है। ठीक है, दूसरी चीज़ ये है कि जो जेंडर पैरिटी है, लड़का और लड़की, इन लोगों में कितने लोग लड़की पढ़ रही हैं, कितने लोग लड़के पढ़ रहे हैं हायर एजुकेशन, ये जानना जरूरी है। तो जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो है उसके अनुसार वुमेन की संख्या जो है 2019-20 में 27% है, 27% यानी कि पहले पिछले साल से ज़्यादा है। पिछले साल 26.9 था, अभी 27.3 है। यस, इंक्रीज है, लेकिन वेरी वेरी मार्जिनल इंक्रीज। ठीक है, दूसरी तरफ ये जो जेंडर पैरिटी इंडेक्स होती है इन हायर एजुकेशन, इसको भी आपको समझना पड़ेगा कि जेंडर पैरिटी इंडेक्स क्या होती है। ठीक है, ये इंडिकेट करता है an improvement in the relative access to higher education for females. ठीक है, नेक्स्ट हम हायर एजुकेशन की बात जब करते हैं तो 18 से 23 साल के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। ठीक है, next people to teacher ratio, ये भी बहुत, पीटीआर भी इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये है कि एक टीचर कितने बच्चों को पढ़ा रहा है। अगर एक टीचर ज़्यादा बच्चों को पढ़ाता है तो उसमें दिक्कत होती है क्योंकि सबको इंडिविजुअल अटेंशन नहीं मिल पाती। और दूसरी तरफ है कि अगर रेशियो बच्चों का कम है लेकिन टीचर की संख्या के अनुसार या ये पीटीआर रेशियो अगर बेहतर है तो इंडिविजुअल बच्चों की इंप्रूवमेंट होती है। फॉर एग्जाम्पल हायर एजुकेशन में अभी पीटीआर जो है वो 26 है, यानी कि 26 बच्चों को एक टीचर पढ़ाता है, which is a decent score. अगर ये 26 की जगह पे जैसे तमिलनाडु या कर्नाटका ऐसे स्टेट्स है जहां पे पीटीआर 18 है, तो टीचर और ज्यादा मेहनत कर सकता है इंडिविजुअल बच्चों पे। लेकिन जैसे बिहार है, झारखंड है, यहाँ पे 50 है, मतलब 50 बच्चों की जिम्मेदारी एक टीचर के ऊपर है, यानी कि वहां पे टीचिंग का जो सिचुएशन है वो खराब है क्योंकि वो इंडिविजुअल बच्चों को उतना ध्यान नहीं दे सकती। तो ये हमें समझनी पड़ेगी।
इसके अलावा और क्या है? इसके अलावा है प्रेफर्ड एजुकेशनल स्ट्रीम। आज की तारीख में तकरीबन 85% ऑफ द स्टूडेंट्स, यानी कि ऑलमोस्ट 3 करोड़ बच्चे, 2.85 करोड़ बच्चे जो हैं वो मेजरली 6 स्ट्रीम्स को चुन रहे हैं। पहला ह्यूमैनिटीज, दूसरा science, commerce, engineering, medical, IT या कंप्यूटर। ये ह्यूमैनिटीज में जाने का ज़्यादा स्कोप इसलिए भी लोगों को अच्छा मन करता है आज की तारीख में, क्योंकि बहुत सारे सरकारी एग्जाम्स होते हैं उनमें ये बड़ा फायदेमंद होता है। ठीक है, चलिए इसके अलावा जो है शेयर ऑफ फॉरेन स्टूडेंट्स, ये भी हमें पता चलता है इस रिपोर्ट से। इसके अनुसार जो फॉरेन स्टूडेंट्स की एनरोलमेंट होती है at the higher education level in India, आज की तारीख में वो तकरीबन 47,000 के ऊपर है। नेपाल से सबसे ज़्यादा बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए at the, at the rate of thirty twenty six percent. उसके बाद अफगानिस्तान से भी आते हैं, बांग्लादेश से भी आते हैं, अफ्रीका के 2 कंट्रीज से आते हैं, एक सूडान से आते हैं और एक नाइजीरिया से आते हैं। ठीक है, अच्छा अब हम बात करेंगे कि किस तरीके के चैलेंजेस इंडिया फेस कर रही है with respect to higher education. ठीक है, किस तरीके के चैलेंजेस आ रही हैं। सबसे पहला और सबसे अहम चीज, low student enrolment in comparison to the developed and other developing countries. यानी कि एनरोलमेंट रेशियो जो है, भर्ती करने की जो रेशियो वो भारत की काफी कम है, भारत की काफी कम है। यहां पे देखिए अमेरिका में 88% है, चाइना में 54% है, ब्राजील में भी 51% है। ठीक है, लेकिन अगर कहीं पे लोअर, इनसे भी लो, जैसे इंडिया के पास 26 या 27 है तो इंडिया के और लो है। लेकिन लो होने की वजह से इसका मतलब क्या है, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो हायर एजुकेशन में नहीं जाना चाहते, और इसके कई सारे वजह हो सकती है। ठीक है, दूसरा, और ये हमारी स्थिति इतनी खराब है despite having right to education, despite having education as a fundamental right, और एजुकेशन एक ऐसा अधिकार है जिसके वजह से हमें आगे चल के नौकरियां मिलती हैं। तो अगर बच्चे कम जाएंगे तो एम्प्लॉयबिलिटी कम होगी, नौकरियां कम होगी। ठीक है, low GER, low gross enrollment ratio in India is primarily because of the shortage of educationally eligible population. ठीक है, for enrollment in the higher education, मतलब ये लोग 18 साल तक ही नहीं पढ़ पाते हैं ढंग से, 11 12 तक पढ़ेगा तब ना हायर एजुकेशन करेगा, लेकिन वहीं तक नहीं हो पा रहा है डिस्पाइट हैविंग आरटीई। इसके अलावा सोशल इनइक्वालिटी एक और एस्पेक्ट है। इस पे तीन चीजें याद रखनी है, जैसे अमीर गरीब का डिवाइड, रूरल अर्बन का डिवाइड और मार्जिनलाइज सेक्शन का डिवाइड। ये भी एक कारण बन जाता है आगे चल के पढ़ने या ना पढ़ने का जो सिलसिला है। इसके अलावा शॉर्टेज ऑफ रिसोर्सेज, ये हमारे लिए कोई नई बात नहीं है। Shortage of resources, state universities को और कॉलेजेस को पैसे उतने नहीं मिल पाते। क्यों नहीं मिल पाते? क्योंकि जो यूजीसी है इसका जो टोटल फंड आता है उस टोटल फंड में तकरीबन 65% जो है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के पास चला जाता है। तो जो बचता है उससे सारे भारत का जो कॉलेजेस है उसमें और स्टेट यूनिवर्सिटीज उसमें देना पड़ता है।
ठीक है। इसके अलावा पुअर एम्प्लॉयबिलिटी, देखिए इसमें एक और दिक्कत है कि इंडिया स्किल्स रिपोर्ट आती है 2001 में जो निकली थी, उसके अनुसार 45% जो है वो डिसिप्लिन्स जो हैं वो एम्प्लॉयबल डिसिप्लिन्स हैं, यानी कि मेजर स्किल गैप और एम्प्लॉयमेंट रेट का एक आपको डिवाइड दिखेगा। कहने का मतलब यह है कि जो एजुकेशन हम प्राप्त करते हैं और जिन स्किल्स की जरूरत होती है एम्प्लॉयमेंट से, उसमें बहुत डिफरेंस है। इसके लिए क्या होता है कि स्किल गैप हो जा रहा है, मतलब जिस चीज़ की हमें एम्प्लॉयमेंट मिल सकती है उसमें हम लोग सक्षम नहीं है, उसमें हम लोग स्किल्ड नहीं है, और जिसमें हम लोग स्किल्ड हैं उसके लिए जॉब्स नहीं है। तो ये जो अनएम्प्लॉयमेंट और स्किल गैप का रेट है ये ग्रेजुएट्स के लिए काफी फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, ऐसे बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ और, अ, कॉलेजेस हैं जिसकी, अ, मिनिमम रिक्वायरमेंट भी जो है, जो यूजीसी बोलती है वो उसको फुलफिल नहीं कर पाती। इसीलिए यूनिवर्सिटीज़ ग्रांट कमीशन यानी कि यूजीसी ने एक एनुअल लिस्ट निकालने की शुरुआत करी, जिसमें फेक यूनिवर्सिटीज़ के नाम से और फेक कॉलेजेस के नाम से उन्होंने एक लिस्ट बनाना चालू करा है। इसके अलावा फैकल्टी का शॉर्टेज है। देखिए फैकल्टी या टीचर्स को अभी तक वो अट्रैक्टिव चीज़ नहीं लग रही है, इसीलिए जो है एजुकेशन सेक्टर जो अभी भी टीचर्स को अट्रैक्ट नहीं कर पा रही है, उनको रिटेन नहीं कर पा रही जो वेल क्वालिफाइड हैं, ठीक है। इसके अलावा रिसर्च एंड डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भी हम लोग केवल मात्र 0.65% इन्वेस्ट करते हैं ऑफ द टोटल जीडीपी। तो स्वाभाविक है कि इतने कम पैसे में इत-, अच्छे रिजल्ट आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। इसके अलावा गवर्नेंस एंड अकाउंटेबिलिटी, इसमें स्टेट लेवल अथॉरिटीज़ का जो यानी कि स्टेट यूनिवर्सिटी जो अफिलिएटेड होती हैं, इन सब में सरकार का इतना इन्वॉल्वमेंट हो, होना शुरू हो गया है। फॉर एग्जांपल जो सेंट्रल गवर्नमेंट से over centralisation, bureaucratic structures, lack of accountability, transparency, professionalism, इन सब का अभाव दिखाई आपको देगा। यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री में कर्जन के समय, अ, यूनिवर्सिटीज एक्ट पढ़ते थे, एक एग्जाम्पल जिसके अनुसार किस तरीके से सरकार इंटरफेयर करती है यूनिवर्सिटी एजुकेशन में और जिससे एजुकेशन सिस्टम बिगड़ जाता है, उसका आपको आज भी अलग रूप में आपको एग्जाम्पल दिखेगा। इसके अलावा जो हाल फिलहाल की सिचुएशन है कोविड क्राइसिस, उसके अनुसार तो बहुत सारे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ी ही है। वर्चुअल क्लासेस के लिए या alternative structure for education and हम लोग पैसिव लर्निंग के लिए उतने प्रिपेयर्ड नहीं है, हमारे टीचर्स अनप्रिपेयर्ड रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके, और इसके अलावा जो प्रिवेलिंग डिजिटल डिवाइड है, सब लोग, कई लोगों के पास जो है वो इंटरनेट का अभाव है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें शुरू हो गई है। अब हम बात करते हैं कि what are the way forward, opportunities क्या है हमें इसको ठीक करने का। सबसे पहले तो चीज़ है कि हमें एक ब्लेंडेड लर्निंग सिस्टम को अडॉप्ट करना पड़ेगा। ब्लेंडेड का मतलब ये कि हमें both online, online and offline, ये दोनों को ही साथ साइमल्टेनियसली ग्रोथ करवाना है, ठीक है। ब्लेंड लर्निंग, ब्लेंडेड लर्निंग कराना पड़ेगा, synchronising both classroom and online teaching, ठीक है, particularly in the post Covid era. इसके अलावा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, सरकार को इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा ऑनलाइन लर्निंग सॉल्यूशंस को और बेटर करने के लिए।
इसके अलावा टीचिंग जो है, टीचिंग को मोर अट्रैक्टिव और लुक्रेटिव एज ए करियर बनाना पड़ेगा, वरना आपके पास अच्छे टीचर नहीं रहेंगे। भाई टीचर को भी अपना घर चलाना पड़ता है, ठीक है। इसके अलावा इंडस्ट्री एंड एकेडमिक जो लिंकेज है, भैया ऐसा पढ़ाई कराइए, एकेडमिक जी जो डिज़ाइन है उसको ऐसे करिए, कोर्स का डिज़ाइन कि बच्चे जो पास करके निकले वो एम्प्लॉयबल बने, ना कि वो स्किल और अनएम्प्लॉयमेंट का जो गैप है वो हम लोग को देखने को जो मिलता है। इसके अलावा हमें एनरोलमेंट इंडिकेटर्स को रीडिफाइन करने की ज़रूरत है। हमें ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो से बेहतर चीज़ चाहिए एलिजिबिलिटी एनरोलमेंट रेशियो, ठीक है। Eligibility enrolment ratio which is the ratio of eligible population, those who have at least pass class 12, उनके नंबर हमें चाहिए कि वो लोग में से कितने लोग अटेंड कर रहे हैं कॉलेज, ठीक है। ऐसे टोटल हम लोग जो लोग बच्चे हैं उनका हम लोग हायर एजुकेशन में देखेंगे तो हमें शायद गलत इन्फॉर्मेशन मिले। हमें सिर्फ उतना देखना है कि एलिजिबिलिटी एनरोलमेंट रेशियो, कितने लोग एलिजिबल हैं और उनमें से कितने लोग हायर एजुकेशन कर रहे हैं, तभी हमें एक्जैक्टली चीज़ें पता चल सकती है कि कितने पीछे हम लोग हैं in terms of higher education. Last but not the least, upgrade करना पड़ेगा हमें एक्रेडिटेशन कैपेसिटी को। There is a need for more players in the sector, इसीलिए अलग-अलग इंस्टीट्यूशन या यूनिवर्सिटी जो निकल कर आएंगी उनको नैक का जो सर्टिफिकेट चाहिए होता है या एक्रेडिटेशन चाहिए होता है, उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट जो सोशल इशू के टॉपिक होंगे वो होगा चाइल्ड लेबर। अगर आपको अच्छा लग रहा है ये तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें। Thank you.